नमो बुद्धाय दोस्तों, आज की दुनिया में हम सभी को बड़ा बड़ा चाहिए। यहाँ पर मैं मोबाइल की बात कर रहा हूँ तो गलत बिल्कुल भी मत समझिएगा। ओप्पो ने एक नया इनोवेशन किया है। इसमें ऐसा होता है कि अगर आप उस फ़ोन को नॉर्मल मोड में चला रहे हो और उसको अगर बड़ा करना है तो एक ही झटके में वो फ़ोन बड़ा हो जाता है। तो आज आपका भाई एक बहुत ही बढ़िया बेहतरीन बोल सकते हो इस चैनल का बेहतरीन सरप्राइज लेके आ चुका हूँ आपके लिए। तो सबसे पहले अपने भाई का नाम जान लो, मेरा नाम है रूपेश। यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप इस तरह की वीडियोस डेली देखना चाहते हो, नई नई टेक्नोलॉजी की वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, LIKE कमेंट करते हो ना तो मुझे भी बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है वीडियोस बनाने के में। तो ओप्पो ने जो नया इनोवेशन किया ना, बड़ा ही कमाल का है यार, सच में मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस वाली अनबॉक्सिंग के लिए। तो आप भी एक्साइटेड हैं तो जल्दी से LIKE करो। सीरियसली मैं बात करूँ ना तो बॉक्स देख के ही कुछ अलग ही लेवल की फीलिंग आ रही है। ब्लैक कलर का बॉक्स आपको देखने में कुछ अलग ही तरह का लग रहा है। चलो निकालते हैं। ये पकड़ा मैंने, ओ my God, ये ये पैकिंग में ही बड़ा है, मतलब छोटा पैकिंग नहीं किया गया है, बड़े स्मार्टफोन को पैक किया गया है। तो ये हमारा फ़ोन आ गया हमारे हाथ में। काफ़ी अच्छा है यार, देखने में मज़ा नहीं आ रहा, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को तो यार। जोक सपाट साइड में रखते हैं तो फर्स्ट लुक की, फर्स्ट इंप्रेशन की बात कर लेते हैं। देख लो फर्स्ट लुक कैसा है, आप स्क्रीन से देख लो यार कैसा लग रहा है यार, बहुत मज़ा आएगा। मतलब पब्लिक अगर हम चला सकते हैं कुछ इस तरह का, समझ रहे हो क्या फीलिंग आएगी। वो लग रहा है जो रोबोट वाले और जो एलियन वाली टेक्नोलॉजी होती है ना, सेम टू सेम भाई। आ भाई मज़ा आ रहा है मेरे को तो। तो सबसे पहले मैं आपको इस वाले मोबाइल की साइड बाय साइड डिज़ाइनिंग के ऊपर बात करना चाहूँगा, उसके बारे में बताना चाहूँगा। डिस्प्ले भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, उसके उसके ऊपर मैं थोड़ा बाद में बात करता हूँ, बट थोड़ा साइड बाय साइड बात कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप बैक पैनल को देखते हैं ना तो आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाता है, मतलब ट्रिपल कैमरे का सेटअप और डुअल एलईडी फ्लैश, मतलब दो दो फ्लैश दिया गया है। क्यों दिया गया है ये तो कुछ भी नहीं पता चल रहा, बट दो दो एलईडी फ्लैश। बट ये फाइनल नहीं हुआ है कि हाँ कैमरे कितने मेगापिक्सल के हो सकते हैं। अब फ़ोन ही देख लो क्या चीज़ है, तो कैमरा भी कुछ अलग ही लेवल का आएगा। नीचे की साइड में आपको स्पीकर, माइक ग्रिल और चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। मतलब ठीक ठाक है, जो नीचे आते हैं बेसिकली वही है, ज़्यादा कुछ इसमें लोड नहीं किया गया है नीचे की साइड में। चलिए दोस्तों अब फाइनल आते हैं साइड वाले पे। यहाँ पर आपको साइड में एक माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। ये सेंसर ना बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, पता है क्यों? इससे तो आपका पहले फिंगर लगाते ही आपका लॉक खुल जाएगा, और दूसरा अगर आप इसको स्लाइड डाउन करते हो तो आपका नॉर्मल मोड में फ़ोन चलेगा, और जैसे ही स्लाइड जो टच करके जस्ट अप करते हो, थोड़ा सा अप करते हो तो ये पूरा फैल जाएगा, मतलब बड़ा सा आपके हाथ में कुछ टैबलेट जैसा हो जाएगा जस्ट एक सेकंड में। मतलब कोई दो तीन सेकंड वाला जादू नहीं आ रहा हो रहा, थोड़ा सा जस्ट अगर आप ऊपर करते हो तो एक सेकंड में आपका फ़ोन पूरा बड़ा वाला हो जाएगा।
यार क्या है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं थोड़ा डिस्प्ले के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वायरल चल रहा है और सुर्खियों में बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि ये वर्ल्ड का ऐसा पहला डिस्प्ले लेवल वाला, इसलिए थोड़ा ये ट्रेंडिंग में है। तो ये रोलेबल होके 7.6 इंच का रोलेबल डिस्प्ले हो जाता है, मतलब जब बड़ा होता है तो 7.6 इंच का हो जाता है। इसमें दरअसल ना दो मोटर लगाए गए हैं जो कि एक कंस्टेंट पे चलते हैं, पोज बनाता है, ये जनरेट करता है। लेकिन इसमें अगर आपको लग रहा है कि आगे चल के कुछ दिक्कत हो जाएगा तो कोई डैमेज नहीं होने वाला। वो दोनों मोटर को कुछ इस तरह से कंस्टेंट किया गया है और जनरेट इस तरह से वो फोकस करता है कि ये कभी भी बेकार नहीं होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मतलब डिस्प्ले तो आप देख रहे हो कितनी ज़्यादा अमेजिंग है। अचानक से वो डिस्प्ले अंदर से फोल्ड होता है, रो-, रोल होके अंदर ही चला जाता है। अब बाकी डिस्प्ले आपको बाहर देखने को मिलता है जब छोटा होता है जब, और जब बड़ा होता है तो अंदर से ही निकल के आता है। यार क्या टेक्नोलॉजी, मज़ा आ रहा है। दोस्तों मेन टॉपिक प्राइस की बात कर लेते हैं, क्योंकि इंडिया में ये कितने रुपीस में आने वाला है। यार फाइनल तो नहीं हुआ है, लेकिन जो लीक्स निकल के आ रहा है वो है कि 1,35,000 में आपको देखने को मिल जाता है। ये फाइनल नहीं है, लीक्स है 1,35,000। और लॉन्च डेट की भी लगे हाथों बात कर लेता हूँ मैं। लॉन्च डेट आपको ये मार्च या अप्रैल में देखने को मिलेगा 2021 में, मतलब अगले साल मार्च अप्रैल में ये वाला फ़ोन इंडिया में देखने को मिलेगा। तो हाँ दोस्तों, मुझे पता है कि आपको ये वाली टेक्नोलॉजी कुछ नई तरह की चीज़ थी, तो ये वाली टेक्नोलॉजी देख के आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो मज़ा आएगा तो ये देख रहे हो ना, जल्दी से LIKE कर दो यार, कमेंट कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, हमें भी थोड़ा मज़ा आए, मोटिवेट मिले, थोड़ा आप लोग सपोर्ट करते हो तो अच्छा लगता है। मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।